चारा गुटाने में लागु यादों को पांच साल की सजा साथ लाग का जुर्मान चुनावी मैदान में कई दिक्गत छे बजे थम जाएगा चौथे चरड के लिए चुनाव पर जाए सुनिय गांधी का पड़ा बयान कोरोना काल में पी-ेम और सी-ेम को बताया गैर जिम्नेदार श्री लंका के खिलाफ टी-ट्वेंटी सिरीज का अगाज लखनों में भारत पहले ही अपनी टीम का कर चुका है लाग देश में कोरोना संक्रबट 16,051 नए मामले पिछले 24 घंटी में 206 मरीजों ने तोड़ा दम नमशकार में अगुत रिशला यादव स्वागत है आपका प्राइम टीवी में आये रुख करते उत्तरफ्रदेश की कुछ खास खबरों की और राज्यपाल अनंदी बेन पटेल दो दिवसी मतुरा दौरे पर पहुची जहां अनंदी बेन पटेल ने पंडित दीन दियाल उपाद है वेटनरी विस्व विद्याले में ग्यारवा दिक्षांत समाहरों में दिक्षांत समाहरों में प्रतिभाग लिया दिक्षांत समाहरों के बाद बाके राजिपाल बाके बिहारी मंदिर द्वारी का धीस मंदिर और राधे वल्लब मंदिर में दर्शन करेंगी साथ ही मतुरा व इस दोरान उन्होंने कहा कि इस बार आप सभी लोगों से विंती है कि भाच्वा प्रत्याशी के समर्थन में वोट डाले और भारी मत दे कर विजोई बनाए कि दिल्ली में प्रदेश अध्यक्ष रहा हैं और दूसरी बात के सांसद हैं उनकी बात का असर हर विजान सभा में पड़ता है यहां भी मानि शाही जी के लिए उन्होंने वोट की अपील की है उनसे उनका पुराना शंबंध है और मनोश तिवारी जी के बातों का अशर पता देवास विदान सभा में पूरा पड़ेगा निश्ची तुरूप से यह विदान सभा हम लोग जीतने जा रहे हैं भारी अंतर से सोनभादर में अंतिम चरण में साथ मार्च को चुनाव की तीथी घोशित होने के कारण सभी प्रत्याशी जन संपर करते नजर आ रहे हैं वही बात करें दुद्धी विधान सभा की तो समाजवादी पार्टी ने कई बार विधाय के मंत्री रहे विजय सिंग गौड को टिकेट दे कर सत्ता पर काबिज होना चाहती है वही भारतिय जनता पार्टी रामदुलाडे गौड को टिकेट दे कर विजय हासल करना चाहती वहीं सभी प्रत्याशी चुनावी मैदान में उतर कर जन संपर्क अभ्यान करते हुए नजर आ रहे हैं सोन भद्र में दुद्धी विधान सभामेत्री कोडिया लड़ाई के असार दिख रहे हैं यूपी में चुनाव 2022 को लेकर एक तरफ राजनितिक महौल गर्माया हुआ है इसी कड़ी में में केंद्रिय अनुराग ठाकुर चुनाव प्रचार करने पहुचे यहां उन्होंने मीडिया से बाच्शीत में दावा किया कि इस चुनाव में सपा को सो सीटे भी नहीं मिलेंग कर पाएंगे दस मार्च को अखिलेश का बयान आएगा कि इवियम बेवफा थी कि सौभी पार नहीं कर पाएंगे अखिलेशी साथ चरणों के बाद सौभी पार नहीं कर पाएंगे फिर घर की और वापिस आएंगे कि दस मार्च का दिन होगा अखिलेशी का बयान होगा कि इवियम बेवफा है क्योंकि आज से उन्हें बोलना शुरू कर दिया है जो उनके करहल में भी हुआ उस पश्च तोर पर दिखाता है कि वह अपना चुना भी हार रहे हैं और समाजवादी पार्टी का यह कुंडा र फरीदाबाद में कॉंग्रेस प्रदेश अध्यक्ष कुमारी शैलजा पहुची हुई प्रदेश अध्यक्ष ने कहा कि भारती जनता पार्टी के तौर तरीके सब दिखावे के लिए हैं भारती जनता पार्टी की सरकार में महिलाओं का जितना उत्पीड़न हुआ है इतना शायद पहले कभी नहीं हुआ है बल्लबगर्बे प्रदेश अध्यक्ष मुख्य अधिती के तौर पर पहुची थी इस मौके पर उन्होंने बताया कि कॉंग्रिस पार्टी और प्रियंका गांधी ने लड़की हूं लड़ सकती हूं का नारा दिया था और इसका असर भी अब महिलाओं में दिखने लगा है सैकडो महिला सडकों पर आकर पध्यात्रा निकाल रही है जो महिलाओं के सशक्ति करन का नारा दिया है ब्रियंका जी ने उसके तहट 125 दिन हुए है लड़की हूं लड़ सकती हूं उस उपलक्ष में आज यहां पर महिलाएं सडक पर उतर कर दिखा रही है कि महिलाओं में आत्म विश्वास की कमी नहीं है और अपने अधिकारों के लिए वो खड़ी हो सकती है लड़ सकती है मैडम जैसे कि उयूपी में सौनिया उनने प्रियंका गांदी जी ने पचास की महिलाओं के लिए ठागा नगर निगम में भी यह लागू करेंगे आप नगर निगम में तो अल्रेडी है ना लेकिन मेलाओं का है ना अल्रेडी तो वह तो जब होगा तब देख लेंगे हमा हमारा इसमें पूरी हम कोशिश करेंगे कि हम और भी ज्यादा मैं लाओं के सिक्टराच में चुनाव हो रहा है उसको किस नजरीज देखने हैं अभी यूपी में चल रहा है बाकी तकरीवन हो गए हैं हमें पूरा विश्वास है कि यूपी में कॉंग्रिस का बेहतरीन प्र पर अरप से लगातार चेकिंग अभियान चलाया जा रहा है इस अभियान के तहट पुलिस ने हमीर पूर दीपा थाना चछेतर के चाराःे में पांच शातिर चोरों को गिरफतार किया है । पुलिस ने इनके पास से भारी मात्रा में चोरी के तार बरामत की है साथ आत पुलिस ने दो तमंचे वजंदा कार्टूस भी बरामत किया। S.P. डॉक्टर धर्वीर सिंग ने हिरो का खुलासा करते हुए बताया कि इन चोरों की तरब से लगातार बड़ी घटनाओं को अंजाम दिया जा रहा था। S.P. पुलिस ने इनके पास से भारी मात्रम मेलमूनियम के तार बरामत किये। S.P. महीनों से आक्रोश था। आज पास सदस्सी गैन की गिरफदारी हुई है। S.P. इनके कब्जे से अनेक सामान जो लगभग कीमत 5 लाक रुपई के बरामत हुए है। S.P. इनके गैन का पंजीकरण होगा है। S.P. खुली जाएगी। S.P. इनके गैनिश्टर एट के तहब भी अव्योग पंजीकरण करा जाएगा। S.P. खबर दिवरिया से हैं जामाईल थाना च्षेदर के गावा में एक योती लगभग 36 दिनों से लापता है आपको बता दे थाने में। S.P. गुमशुद्गी की रिपोर्ट दर्च कराने के बाद भी पुलिस योती का पता नहीं लगा पाई। तो योती की मा और भाई ने योती के मामा पर गुमशुद्गी का आरोप लगाया। अब क्या चाहते हैं। हम चाहते हैं सर कि हमारी वहन किसी भी आलक में घर पर आजाए। जाना में सब्सक्राइब करें। खबर मैनपूरी से हैं जहां देर शाम वोट डालकर लोटते वक्त युवक को गोली मार दी गई। यह सारा विवाद वोट को लेकर हुआ था। बतादे घटना के बाद भाजबा समर्थक जिलास्पिताल पहुचे और गंभीर हालत में घायल को जिलास्पिताल भरती कराया। अब यह तो वहां के लोग इस्तानी कारकरता जो वहां के वह वहतर बता सकते हैं लेकिन मैं इतना वह सकता हूं कि जो बर्तमान में सदर मिधायक हैं उनकी अगर थोड़ी सी भी उनमें योगता होती ते घटना गटक नहीं होती पहले उन्होंने स्वेम पत्तर बाजी की जा फिर जाकरके उनके लोगों की होसले बढ़ गए और उन्होंने अवद नगर की पोलिंग पर फारिक करना सुरू कर दिया खबर वल्लब गड़ से है जहां गाओ जुनहेडा में शादी के दौरान लाइट लेकर चल रहे दो लोगों की करेंट लगने से मौत हो गई हाथसे के समय बारातियों में भगदड मच गई घटना की जौनकारी मिलते ही पुलिस मौके पर पहुच गई और पुलिस ने शौग को अपने कपजे में लेकर पोस्ट मॉटम के लिए बाच्छा खान अस्पिताल में भिजवा दिया क्या आपका है हमीद दो लोगों की करंट लगने से मौत हुई है क्या हुआ था हम मजूरी पाइदे सर्वाँ पांच शेतर थी हमारी तो पांच शेतर थी हमारी तो पांच शेतर में सम्मी करेंट फैल गया था अच्छा तो यह पीछे थे लिए कितने लोगों की मौत हुए करंट लगने से कौन कौन है अच्छा हुआ क्या था कैसे लगा करंट क्या हुआ था बड़ा चड़ रही थी तो वहां फिली का एक ट्रास वरमता उसमें छत्तर ट्रश होगी थी खबर अलीगर से हैं जहां कोतवाली गलास में चोरों ने जम कर उत्पात मचाया और चोरों ने लगबग 6 से जादा दुकानों की छटों को तोड़ कर चोरी की घटना को अन्जाम दिया बतादे चोरों ने दुकानों सहित बैंकों को भी निशाना बनाया और लगबग 3 लाग से जादा की कीमत पर हाथ साफ गया पुलिस उसमामले की जाच में जुटी हुई है को अज रात को ही सीचीटीव ने देखने वे पटाजलाए कि रात कर देखने आया है लेकिन सारा चीज हमें चेकिया है के वारा कोई नहीं गया है तरह की कोई चीज हमारी अभी तक की जान कहा रही हूं कोई नहीं के रात में दुकान काटके और एक लाग सतरा जार रुपी मैं सामाल लेने जारा दाभू रखते थे और दस वारा जार रुपी मेरी सील के गल्ले में रखते बोले गया है मिर्जापूर में मददान दिवस पर भी अपने करत्याविसे विमुक मददाताओं को जगाने के लिए जिला मुख्याले पर मशाल जूलूस निकाला गया विद्धाचल मंदला युक्तियो गेश्वेर राम मिश्टा ने कमिशनर कार्याले से जूलूस को कलेक्टरेट परिसर के लिए रवाना किया उन्हें कहा कि मददान दिन में होता है फिर भी चालिस से पैटालिस प्रतिशत लोग मददान नहीं करते हैं जगाने के लिए दिन में मशाल जूलूस निकाला गया इसी के साथ लोगों से खास अपील की गई कि अपने अधिकारी को पहचाने और चुनाओं में मददान करें वही मसाल जुलूस के साथ कलेक्ट्रेट पहुची साक्षी केसरवानी ने कहा कि सभी मतदाता अपने मताधिकार का प्रियोग करें लोग घरों से निकले और साथ मार्च को वोट करें देखे हम लोग का इस प्रदेश के सभी मतदाओं अताओं का एक करतब है कि सत प्रसप मतदान करें मिर्जापूर जनपद और मिर्जापूर मंडल में साथ मार्च के दिन मतदान है और देखे कि अभी भी 55 परसंट 60 परसंट से ज़्यादा लोग बोट नहीं करते और ये पांच साल में आपको औसर प्राप्त होता है कि आप अपने पसंद का जन्परतनी सुने सके आपकी पसंद की सरकार इससे बनती है तो एक मसाल यातरा एक सिंबल है इसके माद्यम से अनरोद है अपील है मतदाताओं से कि साथ मार्च को सबसे पहले मद्दान करें उसके बाद कोई दूसरा कारे करें और लोकतंतर के सस्थ परंपरा को आगे बढ़ाएं अपने लिए अच्छी सरकार बनाएं अच्छा जरपर्दिनी सुने केंदर के स्वक्ष भारत योजना पर पलीता लगाया जा रहा है और संभल में सफाई कर्मचारी सुधरने का नाम नहीं ले रहा है महमदपुर में माज़रा डूड़ा बाग गाउं तलाब में तबदील हो गया है गाउं की सडकों पर सिर्फ पानी ही पानी दिखाई दे रहे है गंदे-पानी से इलाकें था लोगों को काफी परिषानियों का सामना करना पड़ रहा है गाउं डूड़ा बाग में नलिट शर्मा सफाई कर्मचारी के तौर पर मौझूद है पर साफ सफाई के नाम पर यहाँ पर कुछ भी काम नहीं हो रहा है सवाल यह उटता है कि गाउं के इस दुर्दशा का जुम्मेदार कौन है ग्राम प्रधान या फिर सफाई कर्मी उत्रप्रदेश की खबरों में इतना ही देखते रहे है प्राइम टीवी आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार